Hello and welcome to Khana Mubarak. तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा चार best biryani places in hyderabad. तो इस खूबसूरत हैदराबाद के शहर में जो चार मीनार भी हैं यहाँ पे, और जो फेमस वर्ल्ड फेमस हैदराबाद की biryani कहाँ बेस्ट मिलती है। तो हमारे जो एक्सपीरियंस था हैदराबाद में, जो हमने चार जगह biryani ट्राई करी और चारों का मैं आपको इसी एक वीडियो में दिखाऊंगा। तो हमारा पहला स्पॉट है एक पुराना होटल जो हमारा सबसे फेवरेट है, ये सबसे बेस्ट लगी हमको यहाँ की biryani. तो मैं पहुँचा हूँ cafe bahar में। तो ये यहाँ का इनका मेन्यू है और यहाँ की biryani ट्राई करेंगे हम। तो ये लकीली जब हम, ये हमारा पहला हैदराबाद का biryani का जायका हैदराबाद में था और लकीली पहले ही फर्स्ट अटेम्प्ट में ही हमको ज़बरदस्त biryani टेस्ट करने का मौका मिला। ये है cafe bahar, बहुत ही पुराना होटल है हैदराबाद का और यहाँ की इनकी biryani हमारा पहला जायका था हैदराबाद में आने के बाद। और ये पहला जायका ही ज़बरदस्त था, ऐसा था कि फ़र्स्ट बॉल पे सिक्सर मारने वाली बात हो गई। तो ये cafe bahar की biryani, यहाँ पे देखिए biryani आ चुकी है हमारी, सर्व कर रहे हैं। और इतना बड़ा पीस मैंने पहली बार किसी biryani में देखा है। और जो हैदराबाद की बिरयानियाँ ऐसी होती हैं कि एक जो सर्विंग होती है वो दो लोग आराम से खा सकते हैं। तो हम, क्योंकि हम लोग बहुत जगह टेस्ट कर रहे थे तो इसलिए हमने थोड़ा-थोड़ा सब जगह टेस्ट किया। तो ये है इनका सेटअप, रायता और सालन के साथ सर्व की जाती है हैदराबाद की फ़ेमस biryani. तो ये cafe bahar का जायका बहुत ही ज़बरदस्त था। तो यहाँ की सबसे अच्छी लगी हमको biryani. एकदम सिंपल सा सेटअप है और जो इनके मसाले परफेक्टली बैलेंस थे और जो गोश्त मैरिनेटेड था, जूसी था। यहाँ पे देखिए इतना बड़ा चिकन का पीस biryani में था जो कि मैंने पहली बार देखा है। और ये जैसे मैंने आपको बताया एक biryani दो लोगों के लिए सफिशेंट होती है, तो इस हिसाब से यहाँ की सर्विंग होती है। तो ये cafe bahar की biryani बहुत ही मस्त थी, टेस्टी थी और इनका जो biryani का पीस था वो भी बहुत ही अच्छा था। तो जिस cafe bahar के रेस्टोरेंट में मैं इस वक्त हूँ, ये है Himayatnagar Hyderabad में। तो ये जैसे हम हैदराबाद में पहुँचे दोपहर में, हमने पहली बार फर्स्ट ये जायका ट्राई किया और इसका गोश्त भी बहुत ही अच्छा था, वेल मैरिनेटेड था, जूसी था और ये कंप्लीट कॉम्प्लीमेंट करा था biryani को। जो, जो वर्ल्ड फेमस hyderabadi biryani होती है, इसका एक ऑथेंटिक एक कंप्लीट एक्सपीरियंस मिला हमको। पहले ही चांस में हमको मिला cafe bahar की biryani टेस्ट करने का मौका। तो यहाँ की biryani बहुत ही अच्छी थी, मस्त थी, हमने कम्प्लीटली इंजॉय किया। तो ये हमारा फर्स्ट biryani का स्पॉट है इन हैदराबाद। जब भी आप हैदराबाद आते हैं तो cafe bahar की biryani बिल्कुल ही मिस मत करें। This is a sure shot recommendation from us. तो cafe bahar की biryani को हमने ख़त्म किया हैदराबादी स्टाइल में, यहाँ की ईरानी चाय पीकर। तो ये ईरानी चाय भी आपको हर रेस्टोरेंट में मिलेगी और उनके अच्छे जायके होते हैं। हर रेस्टोरेंट की अच्छा टेस्ट होता है। ईरानी चाय तो यहाँ की फेमस है हैदराबाद की, one of the one another famous thing of Hyderabad. तो ये होटल हमेशा रश होता है दोपहर में। ये है कैफ़े Bahar का जायका। तो ये ऑथेंटिक hyderabadi biryani ट्राई करने के बाद अभी आते हैं सेकंड स्पॉट पे, जो कि है बावर्ची। ये भी बहुत ही पुराना रेस्टोरेंट है और यहाँ की biryani हमारी सेकंड फेवरेट है। और बावर्ची का जो रेस्टोरेंट है ये एक ही लोकेशन पे है, R T C X road पे, एक ही रोड पे दो रेस्टोरेंट है आमने सामने। तो मैं आया हूँ R T C X road के bawarchi restaurant के भी इनकी biryani ट्राई करने के लिए। तो इनकी बावर्ची biryani का सेटअप ऐसा है, यहाँ पे देखिए इनकी मटन और चिकन biryani के फुल मिलते हैं। और जैसे मैंने बताया आपको, यहाँ की जो हैदराबाद में जो biryani सर्व करते हैं, तो ये मटन biryani फुल और चिकन biryani फुल में एक में दो दो लोग या हो सके तो तीन लोग भी खा सकते हैं। तो ऐसा यहाँ का सेटअप होता है। तो अभी वेट करते हैं हमारी biryani का। तो हमने ऑर्डर की है मटन biryani भी और चिकन biryani, दोनों हम ट्राई करेंगे। तो यहाँ का सेटअप लग चुका है, रायता और दोनों biryani आ चुके हैं। और यहाँ पे सैलड का भी एक नया तरीका है सैलड का, वो भी दिखाऊंगा मैं आपको आगे। तो ये बावर्ची biryani में सबसे पहले हम चिकन biryani ट्राई करेंगे। और इनकी biryani सिमिलर थी cafe bahar के biryani के स्टाइल में, और ये भी बहुत ही अच्छी थी। तो ये हमारा सेकंड Best Hyderabadi biryani का एक्सपीरियंस था इन हैदराबाद। तो यहाँ पे देखिए ये सैलड, यहाँ पे सैलड अलग से आपको पे करना पड़ता है, फोर्टी या फिफ्टी रुपीज़ है इसको। ये कंप्लीट प्लेट मिलती है सैलड की आपको उसके अंदर। तो ये चले biryani पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं। तो ये चिकन biryani आपको सिमिलर लगेगी cafe bahar की जैसे, बट टेस्ट में भी ज़बरदस्त है, दोनों भी हमारे फेवरेट हैं। तो ये सेकंड नंबर का स्पॉट है बावर्ची biryani का। तो इनके भी कंप्लीट मसाले भी अच्छे थे। जो इनका चिकन था, जो चिकन भी इनका अच्छा जूसी था और वेल मैरिनेटेड था। तो हमने आ, मटन biryani भी मंगाई है इनकी, वो भी दिखाएँ देखेंगे। और लेकिन मैं मुझे जहाँ तक हैदराबाद में हमारा जो एक्सपीरियंस रहा है, तो जो चिकन, जो आपको biryani अगर ऑथेंटिक hyderabadi biryani आपको ट्राई करनी है तो आप पहले चिकन biryani वहाँ पे ट्राई करिए, जो आपको एक्चुअल टेस्ट समझेगा। उसके बाद मटन biryani भी ट्राई करिए। तो इसका गोश्त भी अच्छा था, चावल भी मस्त थे, सब मसाला और जो ये तीखा जो सालन होता है इसके साथ वो भी ज़बरदस्त था। It was a complete biryani experience at the Bawarchi restaurant. तो अभी आता है मटन biryani की तरफ। ये मटन biryani है, तो इसको हम इसको भी हमने टेस्ट करा ये। और यहाँ की ख़ास बात यह है कि ये ये मटन biryani में आठ पीसेस होते हैं, चार बोनलेस और चार बोन वाले। तो टू फिफ्टी रुपीज़ की मटन biryani में मैंने इतने ज़्यादा पीसेस कभी नहीं देखे कहीं भी, ना बेंगलोर में ना मुंबई में, सिर्फ हैदराबाद में मैंने ये नोटिस किया। तो ये इनकी biryani का सेटअप है, दोनों भी टेस्टी हैं, ज़बरदस्त हैं, दोनों भी अच्छे हैं। और ये दोनों के जो गोश्त थे जूसी एंड वेल मैरिनेटेड। तो जब भी आप आते हैं तो ज़रूर ट्राई करें cafe Bahar और बावर्ची। तो इनका कोई भी दूसरा ब्रांच नहीं है, RTC X road Hyderabad में ही इनके दोनों रेस्टोरेंट आमने सामने हैं। तो यही इनका लोकेशन है। तो ये हैदराबाद के स्टेशन से भी नज़दीक है, चार पाँच किलोमीटर में ही आपको मिल जाएगा। तो ये है बावर्ची का रेस्टोरेंट, यहाँ की biryani भी बहुत ही ज़बरदस्त थी। अब चलते हैं तीसरे स्पॉट की तरफ। हमारा तीसरा स्पॉट भी एक फ़ेमस biryani का रेस्टोरेंट है, जिसको अगर आप किसी हैदराबादी को पूछेंगे कि कौन सी बेस्ट biryani है, this is one of those restaurant, वो नाम लेंगे। तो मैं आया हूँ शाह गौस के रेस्टोरेंट में। तो ये लकड़ी का पुल के पास है, इनके बहुत सारे ब्रांचेस हैं हैदराबाद में शाह गौस के। तो ये मैं लकड़ी के पुल वाले ब्रांच में आया हूँ इनकी biryani ट्राई करने। यहाँ पे देखिए biryani का सेटअप और ये शाह गौस का मेन्यू है। तो यहाँ पे हमको, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए ये जो मटन biryani और जो नीचे स्पेशल मटन biryani, मुझे मुझे सम, पहले लगा था कि कुछ अलग वैरायटी होगी, लेकिन सिर्फ उसका क्वान्टिटी वेरी होता है। बाकी ये मटन biryani जो देख रहे हैं आप, मटन biryani और स्पेशल मटन biryani में दोनों सेम है, बट क्वांटिटी चेंज होती है उतना ही। और हमने स्पेशल मटन biryani मंगाई है, दोनों भी सेम है, मुझे लगा था कि कुछ वैरायटी होगी। और हमने पत्थर का गोश्त मंगाया है। पत्थर का गोश्त is one of the oldest recipes of Hyderabad, जो हमारे टेबल पर आ चुकी है। तो ये पत्थर का गोश्त है, ये मटन का गोश्त है। तो ये एक पुरानी रेसिपी है हैदराबाद की, जो पत्थर पर उसको बनाते हैं। तो अगर आपने हमारे पिछले वीडियोस देखे होंगे जो रमज़ान बेंगलुरु के, तो ये छाया हुआ था पत्थर का गोश्त बेंगलुरु रमज़ान के जायकों में। तो ये पत्थर का गोश्त भी बहुत ही अच्छा था, मस्त था। Well tenderized pieces of mutton coated with masala और and roasted on a stone, पत्थर पे। और यहाँ देखिए biryani का बिगुल बज चुका है, यानी कि biryani के अकम्पेनमेंट्स आ चुके हैं और ये आ चुकी है हमारी biryani. तो इनकी सेटअप देखिए कैसा है। ये है शाह गौस रेस्टोरेंट की biryani, इसको भी ट्राई करेंगे। और ये हमने मटन biryani मंगाई है, तो इसको हम ट्राई करेंगे। और यहाँ के दूसरे हैदराबादी जायके भी देखेंगे हम। तो पहले शुरू करते हैं biryani से। इनकी biryani भी बहुत अच्छी थी। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा आपको ड्राई लगेगी, लेकिन टेस्ट में बहुत ही अच्छी थी। और ये मटन जो पत्थर का गोश्त था बहुत ही अच्छा था। इनकी जो चावल देखेंगे आप, चावल और पूरा लेस ऑयली बोलूँगा मैं, बट वेरी टेस्टी। तो ये हमारा तीसरा फेवरेट स्पॉट है हैदराबाद का। सो इस वीडियो में मैं आपको हैदराबाद के बेस्ट biryani एक्सपीरियंसेस दिखा रहा हूँ, जो हमारे लास्ट विज़िट के हैदराबाद के थे। तो चार, जब आप हैदराबाद आते हैं तो इन चारों जगहों को मिस मत करिए और ख़ासकर cafe bahar और बावर्ची को बिल्कुल ही मिस मत करिए। और ये जो शाह गौस की biryani भी बहुत ही अच्छी थी। जो biryani का गोश्त था वो भी वेल मैरिनेटेड था, टेंडराइज था, मतलब गला हुआ था, अच्छा था, आपको खाने में भी मज़ा आएगा। और यहाँ पे मैंने एक नई चीज़ देखी, जो biryani के साथ जो सालन मिलता है ये वाला, तो ये पीनट बेस्ड था, यानी कि सेंगा जो पीनट होता है, मूंगफली, उसका मसाला, उसका फ्लेवर था, अच्छा था, biryani के साथ अच्छा लगा ये परफेक्टली। यहाँ के मैंने हैदराबाद की और एक चीज़ नोटिस की कि जो भी जैसी भी हैदराबाद की biryani उस स्पेसिफिक रेस्टोरेंट में मिलती है, उसके साथ जो सालन और जो अकम्पनमेंट्स मिलते हैं वो उसके लिए परफेक्ट होते हैं। और हर एक रेस्टोरेंट की एक अलग स्टोरी है टेस्ट की और मस्त आपको एंजॉय करेंगे। लेकिन आप हर जो मेरे इस वीडियो के चारों रेस्टोरेंट में एंजॉय करेंगे आप खाना, अच्छे रेस्टोरेंट्स हैं, फेमस रेस्टोरेंट्स हैं। और हमने हैदराबादी स्टाइल में हमारा खाना ख़त्म किया। हमने मंगाया एप्रिकॉट डिलाइट, यानी कि खुबानी का मीठा, जो खुबानी होता है उससे बनता है ये, बहुत ही अच्छा था। So this was a perfect way to end a Hyderabadi biryani with a Hyderabadi dessert. तो ये थे खुबानी का मीठा। तो अब बढ़ते हैं हमारे आखिरी चौथे स्पॉट की तरफ biryani का, और एक फ़ेमस रेस्टोरेंट है जिसका नाम आपने भी सुना होगा। तो मैं आया हूँ hotel shadab. तो यहाँ पे एक ऐसी स्टोरी है हमारी कि हम पहुँचे थे दोपहर में खाने के लिए, लेकिन बहुत रश था, हमको टेबल नहीं मिला, इसलिए हम रात को गए डिनर के टाइम पे। तो ये शादाब रात को हम डिनर के लिए गए, तब भी यहाँ पे भीड़ थी, लेकिन we were able to get a table. और इनके भी अलग जायके हैं, इनकी शादाब की biryani हमने ट्राई करी और यहाँ का एक चिकन का आइटम ट्राई किया। तो ये देखिए 1990 में शुरू हुआ था hotel shadab, इसके एक अलग जायके हैं। तो ये हमारा फोर्थ नंबर का स्पॉट है biryani का। तो ये भी वन I think दो किलोमीटर, वन एंड हाफ या दो किलोमीटर दूर है चार मीनार से। ये इनका मेन्यू देखिए मटन biryani का और चिकन biryani का। तो ये हमने यहाँ पे भी मटन biryani ट्राई करी है। ये हमारे जायके आ चुके हैं biryani के, तो इसको भी हम चखेंगे। तो ये हमारा hyderabadi biryani का एक्सपीरियंस था। So we had tasted the biryani at four famous restaurants in Hyderabad and this is a experience about the same. तो ये hyderabadi biryani है जो वर्ल्ड फेमस है, इसको जीआई टैग मिला है world famous specifically Hyderabad hyderabadi biryani का। तो यहाँ पे देखिए इसको ट्राई करते हैं। ये यहाँ का स्टाइल है, सालन, रायता और ये biryani, hyderabadi biryani. तो हमने मटन biryani मंगाई है और साथ ही साथ हमने एक स्टार्टर भी मंगाया है। एक्चुअली स्टार्टर हमने बाद में ट्राई किया। तो ये है shah Ghouse की biryani, ये भी अच्छी है, आपको एक अलग जायका मिलेगा इसको खाकर आपको। तो ये लंबे चावल और जो उनके मसाले होते हैं, यहाँ पे भी हमको अच्छा लगा biryani. और लेकिन हमारे जो फेवरेट है फर्स्ट वो है cafe Bahar, बाद में बावर्ची, बाद में शाह गौस और बाद में शादाब। तो ये हमारा आ, हमको जैसे पसंद आया उस ऑर्डर में मैंने आपको दिखाया है इस वीडियो को। तो ये शाह गौस की biryani के बाद हमने ट्राई किया, अभी ये है शादाब की, hotel shadab के रेस्टोरेंट की biryani. ये biryani का जायका भी अलग था, अच्छा था, जो हमने एंजॉय किया। तो ये हमारे इस वीडियो में मैंने आपको दिखाया चार best biryani restaurants and biryani in Hyderabad. तो ये हमारा हैदराबाद की biryani का एक्सपीरियंस था। तो हमारे पुराने वीडियोस भी चेकआउट करिएगा, हमारे रमज़ान के वीडियोस भी चेकआउट करिए। बेंगलुरु के आने वाले बहुत अच्छे अच्छे सीरीज़ हैं जो मैं एक्सप्लोर करूँगा, आपको फूड का और दिखाऊँगा। और ये है रेशमी कबाब, यहाँ का सालन भी बहुत ही परफेक्ट था इस टाइप की biryani के लिए। Overall a good experience having the world famous hyderabadi biryani in hyderabad. तो ये सालन तीखा था जो कि कॉम्प्लीमेंट करता है इस टाइप की biryani को। और ये है रेशमी कबाब। अगर आप देख सोच रहे हैं कि ये ऊपर वाइट वाला क्या है, तो ये जो एग का वाइट होता है उससे ये मेजॉरिटी ऊपर का पूरा लेयर बनता है, उसके अंदर रोस्टेड चिकन के मसाले वाले पीसेस होते हैं। तो ये है रेशमी कबाब। तो चलिए चलते हैं बाहर। तो ये हैदराबाद के चार बेस्ट biryani के रेस्टोरेंट्स और उनकी बिरयानियाँ थी। तो हमें ज़रूर बताएं आपको कैसा लगा ये वीडियो। hotel shadab का ये आखिरी जायका था। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर, स्टे सेफ, Khana Mubarak, खुदा हाफिज़।